हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब दोस्तों? पूनम की है रात, खूबसूरत होगा चांद और पूर्णिमा के दिन माता लक्ष्मी को मनाने के लिए आप अगर छोटे-छोटे उपाय करते हैं तो जीवन में कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होती। आज की रात आपको चंद्रमा को देखकर सिर्फ दो शब्द बोलने हैं। प्राचीन काल से ही पूर्णिमा को हम बहुत महत्वपूर्ण रूप से देखते हैं। एक ओर जहां माता लक्ष्मी इस रात को धन वर्षा करती है, वहीं विशेष उपायों से आप किसी भी प्रकार के जीवन में अगर समस्याएं हों तो उससे छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, साल में आने वाले कुल बारह पूर्णिमाओं में कार्तिक पूर्णिमा के बाद सर्वश्रेष्ठ पूर्णिमा श्रावण महीने की पूर्णिमा ही मानी जाती है, यानी रक्षाबंधन के दिन आने वाली पूर्णिमा का सबसे अधिक महत्व है। दोस्तों, पूर्णिमा माता लक्ष्मी को विशेष प्रिय दिन और जो भी काम आप इस दिन करते हैं, जैसे कि माता लक्ष्मी का पूजन करते हैं, अगर आपके पास कौड़ियाँ हैं, पीली कौड़ियाँ हमेशा माता लक्ष्मी के पास आपको रखनी चाहिए। इस पूर्णिमा पे नहीं, अगले पूर्णिमा पर अगर आपको कहीं से सवा लाख जप से उसको सिद्ध करके आप माता रानी के सामने रख के रखें, आप देखेंगे आपके घर में जीवन की कभी कमी नहीं होती। चाहे ग्यारह कौड़ियाँ रखिए, चाहे ग्यारह गोमती चक्र रखें और उन पर हल्दी से तिलक करें और अगले दिन सुबह इन कौड़ियों को लाल कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी में आपको रखना चाहिए। इस छोटे से उपाय से घर में कभी भी धन की कमी नहीं होती और हर पूर्णिमा पर इन कौड़ियों को अपने तिजोरी से निकाल कर या माता रानी के सामने जो लक्ष्मी माँ के कटोरे में आप रखते हैं उसको निकाल कर थोड़े से जल से धो करके गंगा जल आदि से फिर से आपको हल्दी से तिलक करना चाहिए और फिर इसी प्रकार अगले दिन लाल रेशमी कपड़े में बांध करके इसे अपनी तिजोरी में रखना चाहिए। आप देखेंगे कैसे माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर सदा बनी रहेगी। दोस्तों, अगर हो सके तो आप माता लक्ष्मी की आप घर में पूजन करें। आप चाहें तो लक्ष्मी विष्णु भगवान के मंदिर भी जा सकते हैं और वहां जा करके आप माता लक्ष्मी को इत्र अर्पित करें। आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां आती है। कैसे चढ़ाएंगे इत्र? इत्र की शीशी आपको खोलनी है, बिल्कुल आप कोई भी सुगंधित इत्र ले सकते हैं और माता लक्ष्मी के वस्त्रों पर इसको छिड़कना चाहिए और जो धूप लेकर के आएंगे वो धूप लेकर के आपको जलाना चाहिए और धन, सुख, समृद्धि, ऐश्वर्य, ये सभी की प्रार्थना आपको माता लक्ष्मी से करना चाहिए। माता लक्ष्मी से प्रार्थना करें कि आपने घर पर, आपके घर पर स्थायी रूप से निवास करें। हर जातक को अपने घर के मंदिर में प्रेम, शुभता और धन लाभ के लिए और भी बहुत सारे यंत्र होते हैं, जैसे श्री यंत्र हुआ, व्यापार वृद्धि यंत्र हुआ, कुबेर यंत्र हुआ। चाहे तो आप नारियल स्थापित कर सकते हैं, दक्षिणावर्ती शंख आप स्थापित कर सकते हैं। ये सभी चीज़ें माता लक्ष्मी की विशेष प्रिय वस्तुएं होती है, दिव्य वस्तुएं होती है, रेयर चीज़ें होती है, इनको अवश्य स्थान देना चाहिए।
लेकिन ध्यान रखना चाहिए, इनमें से कोई भी चीज़ ऐसे ही नहीं होती कि आप लाए मार्केट से और मैम ने बोला आप रख दिया उठा करके आपने माता लक्ष्मी के सामने। माता लक्ष्मी हमारे, आप कहेंगे कि मैम हमारे पास तो ये चीज़ है लेकिन कोई काम नहीं करता, ऐसा नहीं। कोई भी चीज़ आप लेते हैं, दिव्य वस्तुएँ या रेयर चीज़ें, हत्ता जोड़ी हुआ, सियार सिंगी हुआ, आप कोई भी चीज़ लेते हैं तो आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए वो सिद्ध किया हुआ हो। हर चीज़ की अलग अलग सिद्धियाँ होती है, तो कोई भी जो लोकल ज्योतिष है उसकी दुकान से आपको लेना चाहिए, या फिर आप पता कर ले कि कोई भी चीज़ की सिद्धि कितनी होती है, उस सिद्धि को करा के किसी ब्रह्मचारी पंडित द्वारा आपको उसको अपने घर पे स्थापित करना चाहिए, तभी वो चीज़ काम करती है। नहीं तो आप सिर्फ लेकर के आप हत्ता जोड़ी हुआ तो आप हत्ता जोड़ी रख देंगे, या दक्षिणावर्ती शंख है वो आपने रख दिया माता लक्ष्मी के सामने, वो ऐसे काम नहीं करती है। इनको लक्ष्मी मंत्रों से आपको जैसे सवा नौ लाख जब से सिद्ध करके रखना चाहिए। इसी प्रकार जो श्री यंत्र है, व्यापार वृद्धि यंत्र है, कुबेर यंत्र है, ये सभी चीज़ें आपको सवा नौ लाख जब से सिद्ध करना चाहिए। हत्ता जोड़ी है, हत्ता जोड़ी और सियार सिंह की आप चाहें तो सवा लाख जब से भी सिद्ध करवा सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें ब्रह्मचारी पंडित का होना बहुत बहुत ज़रूरी है। छोटे पंडित से आप पूजन करवाइए, मंत्र जप करवाइए सवा लाख जप, और या फिर आप खुद से ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए 43 डेज के अंदर इसको आपको सिद्ध करना चाहिए। दोस्तों, साबुत अक्षत के ऊपर जो भी चीज़ आप लेके आते हैं, ध्यान रखें लक्ष्मी माँ को अनाज बहुत प्रिय है। अनाज में भी अक्षत बहुत प्रिय होता है, यानी चावल, साबुत चावल जो होते हैं टूटे हुए नहीं होने चाहिए, उनके ऊपर इनको स्थापित करना चाहिए। और हर पूर्णिमा को इन चावलों को आसन, आसन की तरह हम इसको स्थापित करते हैं ना, तो इसका आसन हमेशा बदल देना चाहिए। पुराने चावल आप चिड़िया को दे दें, किसी वृक्ष के नीचे डाल दें, बहते हुए पानी में प्रवाहित कर दें। इस प्रकार से आपको पूर्णिमा के दिन पूजन करना चाहिए। दोस्तों, हर पूर्णिमा की सुबह या दिन में जब भी आपको समय मिले, अपने मुख्य द्वार को साफ करके आप हल्दी के जल का अपने पूरे घर में और मुख्य द्वार पर आपको छिड़काव ज़रूर करना चाहिए। अपने मुख्य द्वार पर आपको हल्दी से ओम बनाना चाहिए, और या फिर आप चाहें तो स्वस्तिक चिन्ह बना सकते हैं। अगर पहले से बनाया हुआ है तो उसी के ऊपर आप फिर से स्वस्तिक चिन्ह बनाएं, ये बहुत शुभ होता है। प्रत्येक पूर्णिमा के दिन आपको अपने घर के मुख्य दरवाजे पर आम के ताज़े पत्ते या अशोक के पत्तों से बना हुआ तोरण ज़रूर बांधना चाहिए। इससे भी घर में शुभता का वातावरण होता है। और अगर आपके दाम्पत्य जीवन में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, बहुत सारी मुश्किलें होती है, तो आप ध्यान रखें अमावस्या और पूर्णिमा, एकादशी, ये तीन चार दिन जो होते हैं मंथ के, इसमें पति पत्नी को संग नहीं करना चाहिए। दोस्तों, SawanPurnima की हम बात कर रहे हैं और SawanPurnima है तो आज के दिन आपको शिवलिंग की पूजा करना तो बनता है। ऐसे भी सावन विदा ले रहा है, बाबा भोलेनाथ की जहां हम हर रोज आराधना करते थे, कुछ लोग होंगे उनसे विदा ले लेंगे और शायद इसके बाद अगले सावन तक इंतजार करेंगे कि सावन का महीना है तो फिर हम तब पूजन करेंगे। लेकिन ध्यान रखें, आज SawanPurnima के दिन शिवलिंग पर आपको शहद हुआ, कच्चा दूध हुआ, बेलपत्र हुआ, शमी के पत्ते हुए, बेलपत्र, और आकड़ी के फूल, बेल, धतूरा, आक, जो जो आप चढ़ा सके, जो आपके पास है, जो अवेलेबिलिटी है, कुछ ना हो सके तो सिर्फ गंगा जल या प्लेन जल से, शुद्ध जल से आप बाबा भोलेनाथ का अभिषेक करें और देखेंगे कैसे भगवान शिव अपने जातकों पर सदैव कृपा बना के रखते हैं। पूर्णिमा के दिन आपको घिसे हुए चंदन से सफ़ेद चंदन लेना चाहिए, उसमें केसर मिला करके आप बाबा भोलेनाथ को अर्पित करें, तिलक करें। इससे भी आपके घर में कलह और अशांति या कलेश का वातावरण है वो दूर होता है। और पूर्णिमा के दिन आपको पीपल के वृक्ष की दिन में अगर आपने पूजा की तो ठीक, नहीं तो शाम के बाद आपको थोड़ा सा मीठा रख करके एक दीपक ज़रूर जलाना चाहिए। दोस्तों, अपनी माता लक्ष्मी का निवास होता है पीपल के पेड़ पे, इसलिए आपको आमंत्रित करना चाहिए माता लक्ष्मी को। पीपल के आगे दिया जलाएं और बोले, हे माता, आप मेरे घर विराजे, आप मेरे घर पर निवास करें, और देखेंगे कि आपके जीवन पर कैसे लक्ष्मी माँ की कृपा सदा बनी रहती है। पूर्णिमा के दिन आपको ध्यान रखना चाहिए, किसी से भी गलत बातें नहीं करनी चाहिए, लड़ाई झगड़ा कुटिलता किसी प्रकार की नहीं, जुआ शराब किसी प्रकार का नशा, क्रोध, हिंसा, इस तरह से गंदी चीज़ों से आपको दूर रहना चाहिए। तामसिक वस्तुओं का, नॉनवेज आदि, ड्रिंक्स आदि का सेवन नहीं करना चाहिए। जो आपके बड़े बुजुर्ग हैं, कोई भी स्त्री हैं, उसको भूल करके भी अपशब्द ना बोले। और मॉडर्न युग है तो ये भी कहना पड़ता है कि स्त्रियां भी अपने अपने पतियों को अपशब्द ना बोलें, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और पूर्णिमा के दिन आपको चंद्रमा की उपासना करनी चाहिए। चंद्रमा के सामने थोड़ा समय, मैं हमेशा कहती हूँ, समय व्यतीत करें। सभी लोग जानते कि रावण कितना इंटेलिजेंट था, लेकिन ये बात बहुत कम लोग जानते हैं कि रावण हर पूर्णिमा को रात भर अपनी नाभि पर चंद्रमा की रोशनी लिया करता था और इसी वजह से, चंद्रमा की रोशनी लेने की वजह से वो इतना इंटेलिजेंट था। लेकिन इतना नहीं भी कर सकते तो कम से कम दस मिनट ही सही, परिवार सहित, खासकर बच्चों के सहित आपको चंद्रमा की रोशनी में समय ज़रूर स्पेंड करना चाहिए। और हो सके अगर आप धन संबंधी समस्याओं से ज़्यादा सामना कर रहे हैं तो एक लोटे में जल ले लें और उसमें थोड़ा सा कच्चा दूध अगर है आपके पास तो वो डाल लें, थोड़ी शक्कर डाल लें और एक चुटकी आपको चावल मिलानी है। और ओम श्राम श्रीम श्रोम सह चंद्रमा से नमः, क्या बोलेंगे? ओम श्राम श्रीम श्रोम सह चंद्रमा से नमः, ये मंत्र का आप जप करें। और या फिर ओम एम क्लीम सोमाय नमः, ओम एम क्लीम सोमाय नमः, ओम सोम सोमाय नमः। तीन मंत्र मैंने आपको बताए, जो सबसे इजी लगे, जो आपकी इच्छा हो वो आप जप कर सकते हैं। आपको कम से कम इस मंत्र को 21 बार बोलना है और उसके बाद आपको अपनी मनोकामना बोलनी है। मनोकामना बोलते हुए जो चावल आप हाथ में रखेंगे उसको आप जल में डाल दें और फिर इस जल को चंद्रमा को देखते हुए आपको किसी बर्तन में या कच्ची मिट्टी में डाल देना है।
फिर आपको डाल देने के बाद चार बार अपने स्थान पर घूमना है और फिर थोड़ा सा नीचे गिरा हुआ जल लेकर के अपनी आंखों में लगाएं। ध्यान रहे ये जल आपके पैरों में नहीं पड़ना चाहिए और पूर्णिमा की रात में फिर वहीं पर 15 से 20 मिनट तक चंद्रमा के ऊपर त्राटक करें। त्राटक करना मतलब क्या होता है, चंद्रमा को लगातार देखना चाहिए, इससे नेत्रों की ज्योति तेज होती है। और पूर्णिमा की रात में कहते हैं कि चंद्रमा की रोशनी में सुई में धागा पिरोने का अभ्यास करने से नेत्र की ज्योति बढ़ती है। दोस्तों ये काम हम मम्मी हमसे कराती थी बचपन में, वो शरद पूर्णिमा के दिन हम करते थे, पर हर पूर्णिमा को बच्चों से चंद्रमा की रोशनी में सुई में धागा पिरोने का अभ्यास करवाना चाहिए। इससे आपके एक ओर जहां आंखों की रोशनी तेज होती है, लेकिन इस प्रकार से आप पूजन करते हैं, चंद्रमा की रोशनी में बैठते हैं, तो आपकी बहुत सारी समस्याओं का निराकरण होता है। आप सिर्फ तीन महीने ये काम हर पूर्णिमा पे करके देखिए, आप देखिए आपके घर का माहौल कैसे बदल जाता है। और ऐसे भी अगर साइंटिफिकली देखें, आयुर्वेद की दृष्टि से भी देखें, तो पूर्णिमा के दिन चंद्रमा की चांदनी सभी मनुष्यों के लिए अत्यंत लाभदायक होती है। खासकर जो गर्भवती महिला होती है उसकी नाभि पर अगर चंद्रमा की रोशनी पड़ती है तो गर्भ बहुत ही पुष्ट होता है और गर्भवती स्त्रियों को विशेष रूप से कुछ देर अवश्य चंद्रमा की रोशनी में या चांदनी में रहना चाहिए। दोस्तों सभी पूर्णिमा का बहुत बहुत महत्व होता है, पर सावन का महीना है और शिव का महीना है, ऐसे में मनोकामना पूर्ति के लिए आज के दिन आप जो भी उपाय करते हैं और खासकर चंद्रमा को एक लोटा जल देते हैं ओम सोम सोमाय नमः बोलते हुए, तो दोस्तों आपकी सभी मनोकामनाएं ज़रूर पूर्ण होती है। आप भी कीजिए दोस्तों, और आपके जीवन में अगर सुखद बदलाव चाहते हैं, अपने परिवार में सुखद बदलाव चाहते हैं, तो अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे, सभी लोगों से इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें, क्योंकि हमें नहीं पता कौन सी वीडियो कब किसकी लाइफ बदल दे। Love you all friends, take care. जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की।